सभी चीजों में एक मुंगफली मैं मुंगफली के बारे में विशेश रूप से उत्साहित हूँ क्योंकि मेरे जीवन में एक दौर था जब मैंने सिर्फ मुंगफली और केले पर जीवन बिताया बस इतना ही क्योंकि इसमें वो सब कुछ है जो आपको चाहिए बस भिगोई हुई मुंगफली बस इतनी मुंगफली रात भर भिगो कर और एक केला मेरा पूरा दिन निकल जाता था और पूरी तरह से सक्रिय ज्यादा तर लोगों की कलपना से भी ज्यादा सक्रिय इसमें आपका जीवन चलाने के लिए सब कुछ है ये अपने आप में एक संपूर्ण भोजन है अगर आप इसे 6-8 घंटे तक भिगोते हैं तो पित निकल जाता है आप पित जानते हैं एलोपेथिक डॉक्टर इस पर ध्यान नहीं देते लेकिन आयरुवेद इसी पर आधारित है उश्न शीत और पित इससे पित निकल जाता है और इस भीगी हुई मुंपफली को अच्छी तरह चबा कर खाना बस ये पक्का करें कि ये जनेटिक इंजिनियरिंग की हुई बखवास नहीं है एक चीज ये है कि शायद इसमें जनेटिक बदलाव किये गए हूँ अब वो ये नहीं लिखते कि किसमें बदलाव किया गया है और किसमें नहीं एक और चीज ये है कि आप इस हद तक फर्टिलाइजर और कीटना शक डाल रहे हैं कि मुंपली अब मुंपली नहीं रही बस ये पक्का करें कि वो और्गैनिक मुंपली हो अगर आप नाश्ता बनाना चाहते हैं आप एक रेसिपी चाहते हैं तो मुठी भर मुंपली लीजिए उसे 6-8 घंटे तक पानी में भिगोईए इसे मिकसर में डालिए अगर आप कोई फल डालना चाहते हैं तो एक केला या आप जो चाहें वो डालें इसे बनाने में केवल 2 मिनिट लगते हैं अगर आप इसे थोड़ा पतला चाहते हैं तो इसमें थोड़ा और पानी डालिए और बस इसे पी लीजिए आप इसे दलिया जैसा चाहते हैं तो इसे गाड़ा बनाईए और इसे खा लीजिए आप देखेंगे कि ये आपको आसानी से 4-5 घंटे तक और जातेगा और ये बहुत पॉष्टिक है